जय श्री राम मेरे प्यारो, मैं ऋतिक बघेल स्वागत करता हूं आप सभी का आपके YouTube channel BAGHEL CLASSES पर। और आप लोगों के लिए खुशखबरी की बात है कि इस साल भी जो आपका कोर्स है वो रिड्यूस हो चुका है। जी हाँ मेरे प्यारो, काफी बच्चों को कंफ्यूजन हो रही है कि सर कोर्स रिडक्शन कहाँ हुआ है, आप मुझे बता दीजिए। तो उसका ऑफिशियल नोटिस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां जाकर देख सकते हैं। आपको मैं साइड में भी बता रहा हूं, आपको एक पॉइंट दिख रहा होगा, सीबीएसई द्वारा दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस से निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार ही माध्यमिक शिक्षा मंडल के प्रश्न पर तैयार किए जाएंगे। कहने का मतलब क्या है कि जो आपका सीबीएसई का कोर्स रहेगा वही आपका कोर्स इस साल से लागू होगा। मतलब आने वाले समय में भी सीबीएसई द्वारा जो कोर्स निर्धारित किया जाएगा, जो बताया जाएगा वही किया जाएगा। इस साल सीबीएसई ने रिडक्शन किया है तो हम भी रिडक्शन ही पढ़ेंगे। जी हाँ मेरे प्यारो, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मैथ्स के रिडक्शन की वीडियो मैंने बना दी है, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहां जाकर देख सकते हैं, आई बटन में भी जाकर उसे देख सकते हैं। तो बिना किसी देरी के हम फिजिक्स के रिडक्शन की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी हाँ मेरे प्यारो, आप सभी लोग जानते हैं कि जो कोर्स है वो आपका एनसीईआरटी हो गया है, जिसकी वजह से आपको फिजिक्स में दो बुक पढ़नी पड़ रही है, पार्ट वन और पार्ट टू। जी हाँ मेरे प्यारो, पार्ट वन में आपके एट चैप्टर्स हैं और पार्ट टू में आपके सिक्स चैप्टर्स हैं, ऐसे मिला के आपके फिजिक्स में फोर्टीन चैप्टर्स हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे चैप्टर नंबर वन की, जो कि इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड। जी हाँ मेरे प्यारो, चैप्टर वन में आपका कोई भी रिडक्शन नहीं है, चैप्टर वन आपको पूरा का पूरा पढ़ना है। जी हाँ मेरे प्यारो, आपको एक और बात बता देना चाहता हूँ कि ये जो रिडक्शन है वो एनसीईआरटी बुक पर बेस है। अगर आप किसी रेफरेंस बुक से पढ़ रहे हैं या आपके कोचिंग के टीचर ने आपको नोट्स दिए हैं तो आप इनको एक पेज पर लिख लीजिए, और अब जब आपके टीचर पढ़ाएं आप पढ़ें तो इन टॉपिक को आपको नहीं पढ़िएगा और उनको भी बता दीजिएगा। तो हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि chapter number two, electrostatic potential and capacitance. जी हाँ मेरे प्यारो, टू पॉइंट फिफ्टीन एक टॉपिक दिया है आपकी बुक में, energy stored in a capacitor, page number eighty पर, ये आपको नहीं पढ़ना है। जी हाँ मेरे प्यारो, इसका आपको केवल डेरिवेशन नहीं करना है, इसका आपको फॉर्मूला याद करना है क्योंकि उस पर बेस आपके न्यूमेरिकल आ सकते हैं। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि two point sixteen Van de Graaff generator, page number eighty three. जी हाँ मेरे प्यारो, इस साल से जो एनसीईआरटी आ रही है उसमें वॉन डी ग्राफ जनरेटर हटा दिया गया है। अगर आपकी ओल्ड एनसीईआरटी बुक है तो पेज नंबर एट्टी थ्री पे टॉपिक दिया है, यानी कि अब ये कभी भी हमारे फिजिक्स में नहीं आएगा क्योंकि ये बुक से ही हटा दिया गया है मेरे प्यारो। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि चैप्टर नंबर थ्री करंट इलेक्ट्रिसिटी। इसमें आपका टॉपिक है three point ten combination of resistors series and parallel, page number one zero seven पर दिया गया है। जी हाँ मेरे प्यारो, इसको रिड्यूस करने का रीजन है कि हम क्लास टेंथ में पढ़ लेते हैं, लेकिन आपको एक एडवाइस देना चाहता हूं कि ये आप पढ़ लीजिए क्योंकि इस पे बेस आपके कुछ क्वेश्चन है तो आपको भी फायदा ही होगा, क्योंकि आगे के टॉपिक इसी पर बेस है। आपका टेंथ है, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। फिर मेन जो टॉपिक है हमारा थ्री पॉइंट फिफ्टीन मीटर ब्रिज, जो कि पेज नंबर वन ट्वेंटी पे दिया है, ये आपको नहीं पढ़ना है। और थ्री पॉइंट सिक्सटीन पे जो आपको टॉपिक दिया है पोटेंशियोमीटर, पेज नंबर वन ट्वेंटी टू पे, ये आपको नहीं पढ़ना है। जी हाँ मेरे प्यारो, ये था चैप्टर नंबर थर्ड का कोर्स रिडक्शन। आई होप आपको समझ आ गया होगा। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि chapter number 4 moving charges and magnetism. इसमें जो आपका टॉपिक है 4.4.2 साइक्लोट्रॉन पेज नंबर 140 पे, ये आपको नहीं पढ़ना है। और फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक है जो 4.8 the toroid only page number 152 पे। जी हाँ मेरे प्यारो, आपका टॉपिक है 4.8 सोलिनॉइड एंड टॉराइड, तो आपको टॉराइड अकेला नहीं पढ़ना है, जो कि पेज नंबर 152 पे दिया है, सोलिनॉइड आपको पूरा का पूरा पढ़ना है। जी हाँ मेरे प्यारो, आपने मार्क कर लिया होगा। अगर आपके पास अभी बुक नहीं है तो मैं हट जाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या पेज में इसको लिख लीजिएगा। जी हाँ मेरे प्यारो, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि हमारा chapter number 5 magnetism and matter. तो इसमें जो आपका टॉपिक है 5.3 मैग्नेटिज्म एंड गॉसेस लॉ, जो कि पेज नंबर 181 पे दिया है, वो आपको नहीं पढ़ना है। फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक है 5.4 द अर्थ मैग्नेटिज्म, जो कि पेज नंबर 185 पे दिया है, वो भी आपको नहीं पढ़ना है। फिर नेक्स्ट है आपका 5.5 पे मैग्नेटाइजेशन एंड मैग्नेटिक इंटेंसिटी, जो कि पेज नंबर 181 पे दिया है, वो भी आपको नहीं पढ़ना है। और जो आपका लास्ट टॉपिक है 5.7 परमानेंट मैग्नेट्स एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट्स, जो कि पेज नंबर 195 पे दिया है, वो भी आपको नहीं पढ़ना है। जी हाँ मेरे प्यारो, इस चैप्टर में आपका सबसे ज्यादा रिडक्शन है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि चैप्टर नंबर 6 इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिसको फिजिक्स में ईएमआई बोला जाता है। तो जो आपका टॉपिक है 6.6 मोशनल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जो कि पेज नंबर 212 पे दिया है, है ना, ये आपको नहीं पढ़ना है। 6.7 एनर्जी कंसिडरेशन, जो कि पेज नंबर 215 पे दिया है, वो आपको नहीं पढ़ना है। और 6.8 एडी करंट्स, जो कि पेज नंबर 218 पे दिया है, ये आपको नहीं पढ़ना है 6 चैप्टर्स में। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि चैप्टर नंबर 7 ऑल्टरनेटिंग करंट। इसमें जो आपको टॉपिक है 7.8 एलसी ऑसिलेशंस, जो कि पेज नंबर 255 पे दिया है, वो आपको नहीं पढ़ना है। और जो आपका चैप्टर नंबर 8 है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, वो आपको पूरा का पूरा पढ़ना है, इसमें आपका कुछ भी रिडक्शन नहीं है। जी हाँ मेरे प्यारो, ये था हमारा चैप्टर नंबर 5 से लेकर चैप्टर नंबर 8 का रिडक्शन। I hope आपने मार्क कर लिया होगा। अगर आपने मार्क कर लिया है तो अच्छी बात है, आपके पास बुक नहीं है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं हट जाता हूँ। जी हाँ मेरे प्यारो, अब हम चलते हैं हमारे फिजिक्स के सेकंड पार्ट की ओर, जहां आपका फर्स्ट चैप्टर दिया है चैप्टर नंबर 9 ray optics and optical instrument. इसमें जो आपको नहीं पढ़ना है वो आपका टॉपिक 9.7 some natural phenomena due to sunlight, जो कि पेज नंबर 332 यानी कि 332 पर दिया है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि चैप्टर नंबर 10 वेव ऑप्टिक्स। वहां आपको जो टॉपिक दिया है 10.5 interference of light waves and Young's experiment, जो कि पेज नंबर 362 पे दिया है। जी हाँ मेरे प्यारो, इसमें एक टॉपिक है फ्रिंज विड्थ का हम डेरिवेशन करते हैं, वो आपको नहीं करना है, आपको सिर्फ फॉर्मूला याद करना है, आपको इसका डेरिवेशन नहीं करना है। फॉर्मूला आपके न्यूमेरिकल्स में पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव्स में पूछा जा सकता है। तो जी हाँ मेरे प्यारो, डेरिवेशन नहीं करना है, सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है। अब आपको जो नेक्स्ट टॉपिक है 10.6.3 resolving power of optical instrument microscope telescope के बारे में दिया हुआ है पेज नंबर 372 पे, तो वो आपको नहीं करना है। और जो आपका अगला टॉपिक है 10.7 पोलराइजेशन पेज नंबर 376 पे, जो पूरा का पूरा आपको नहीं पढ़ना है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि chapter number 11 dual nature of radiation and matter. तो इसमें जो आपका टॉपिक है 11.9 डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट, जो कि पेज नंबर 403 पे दिया है, वो आपको नहीं पढ़ना है। और जो आपका चैप्टर नंबर 12 है एटम्स, वो आपको पूरा का पूरा पढ़ना है इसमें। जी हाँ मेरे प्यारों, कोई भी रिडक्शन नहीं है, ये आपके केमिस्ट्री में भी यूज़ होता है, तो वहाँ भी आप थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं। तो चैप्टर नंबर थर्टीन आपका न्यूक्लाई, जिसमें आपको टॉपिक दिया है thirteen point six radioactivity, page number four four six पे, ये भी आपको नहीं पढ़ना। चैप्टर नंबर 14 की बात करें तो semiconductor electronics materials devices and simple circuits में आपको 14.8 topic special purpose PN junction diode जो कि पेज नंबर 485 पे दिया है वो नहीं पढ़ना है। और 14.7 digital electronics and logic gates page number 490 पे दिया है वो आपको नहीं पढ़ना है। जी हाँ मेरे प्यारो, ये था हमारा फिजिक्स का कोर्स रिडक्शन। I hope आपने मार्क कर लिया होगा। अगर आपने मार्क कर लिया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और उनको भी बता दीजिए कि आपका जो कोर्स है वो रिड्यूस हो चुका है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, have a great day, जय हिंद।